दोस्तों, आपका जियो का कोई भी कीपैड फ़ोन है, आपका जियो का कोई भी मॉडल कीपैड फ़ोन है, उसका जो है problem device internal storage full जो आता है, यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं, Device space is low, ठीक है, ऐसा बार बार आता है और आपको जो है प्रॉब्लम करता है, आपका कोई काम नहीं होता है, आपका कोई वर्क नहीं होता है और बार बार Device space is low बताता है। तो इसका और हर एक समस्या का समाधान आपके पास ही है। आप जो है बिना किसी मदद का जो है आसानी से आप बिना किसी पैसा का जो है प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इसका प्रॉब्लम Device space low का प्रॉब्लम है, तो उसको मैं सॉल्व कर कर आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ। दोस्तों, डिवाइस लो बताता है क्यों, इसका प्रॉब्लम ये है कि आप अपने फ़ोन को जो है सेटिंग में आइए, ध्यान से देखिएगा और सारा प्रॉब्लम आपका जो है फ़ोन का सॉल्व हो जाएगा, कोई भी आपका प्रॉब्लम हो, ठीक है। अब आपको बगल में आना है, ठीक है, डिवाइस स्पेस अभी भी लो बता रहा है, आ, उसके बाद और बगल में आना है, फिर उसके बाद आपको यहाँ पे एक डिवाइस का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। अब डिवाइस स्पेस लो बता रहा है आपका Device space low, लेकिन कोई भी दिक्कत होगा उसको आपको सिंपली डिवाइस में आना है सेटिंग में, और आपको रीसेट फ़ोन के ऑप्शन पे आ जाना है और रीसेट फ़ोन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपके फ़ोन को रीसेट कर देना है। आप यदि अपने फ़ोन को रीसेट कर देते हैं तो आपका Device space low जो बता रहा है वो सही हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, और आपका जो है बता रहा है कि कोई भी समस्या हो वो प्रॉब्लम जो है आपका सॉल्व हो जाएगा आपके फ़ोन का। आपका कोई एप्लीकेशन नहीं खुल रहा है वो भी सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों, आपका जो है फ़ोन जो है जब आप रीसेट करेंगे तो कुछ टाइम के बाद जो है आपका फ़ोन इस प्रकार से ऑन होगा। यहाँ पे आपको अपना जो है लैंग्वेज यानी भाषा चूज कर लेना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब फिर से एक्सेप्ट कर लेना है, फिर से एक्सेप्ट कर देना है और आपका फ़ोन पूरी तरह से ऑन हो गया है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आपका फ़ोन जो है अब Device space low नहीं बताएगा, आपका पूरी तरह से प्रॉब्लम फिक्स हो गया है। आपका कोई भी प्रॉब्लम है, यदि आप अपने फ़ोन का पासवर्ड जानते हैं तो आप अपना जो है रीसेट इस प्रकार से कर कर प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक जरूर करेगा। अब देख सकते हैं Device space low नहीं आ रहा है।